Hello friends, NIDHISHRI ACADEMY से मैं हूँ आशीष। सबसे पहले तो नए साल की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएँ। हमारा ये चैनल नया है, सात आठ महीने सिर्फ पुराना है, और हम लोगों ने ये शपथ ली है कि आपको M P P S C 2020 का हर टॉपिक कवर कराएँगे, खासकर Mains का। बहुत सारे चैनल हैं जो prelims पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, हमारा चैनल है Mains पॉइंट ऑफ व्यू। ऐसा नहीं है कि हम लोग prelims नहीं कवर कराएँगे, बट हमारा फोकस होगा एक कंसोलिडेटेड फॉर्म ऑफ स्टडी में। बहुत सारे लोग होते हैं जो prelims को अलग लेते हैं, Mains को अलग समझते हैं। तो आपको ऐसे नहीं पढ़ाई करना है, आपको Mains पर फोकस करना है। Mains के टॉपिक से जो फैक्ट्स निकल कर सामने आते हैं उनको भी जॉट डाउन करना है, वो आपके prelims में काम आएँगे। अभी गत हफ्ते बहुत सारी चीज़ें हो गई। M P P S C 2019, अ, prelims का रिज़ल्ट आया, फिर M P P S C 2020 prelims का नोटिफिकेशन आ गया। अब एक नई कवायद चल रही है कि भैया, अ, prelims कब होगा, Mains कब होगा। तो prelims की तो डेट आ चुकी है 2020 की, 11 अप्रैल, और, अ, Mains इन लोग most probably mid week of, uh, March तक करवा लेंगे। मतलब मार्च का सेकेंड और थर्ड हफ्ता तक Mains ख़त्म हो जाएगा 2019 का। तो जिनका 2019 में prelims क्लियर हुआ है वो भी, जिनका क्लियर नहीं हुआ है वो भी, आपको पढ़ाई तो करना है 4 महीने लगातार, क्योंकि आपके बहुत ही बहुत ही जल्दी में एग्ज़ाम है। मार्च में Mains हो जाएगा, अ, अप्रैल में वापस prelims है, तो आपको पढ़ाई से तो जुड़े रहना है 4 महीने। तो इस पढ़ाई के सिलसिले में NIDHISHRI ACADEMY आपके साथ है। और हमारा चैनल भी नया है। हमारा चैनल, अ, मुश्किल से 7-8 महीना हुआ है हमारे चैनल को। तो हर चैनल में अपनी, अ, तकलीफ़ें होती हैं, इसीलिए हम लोग बहुत क्विक, अ, वीडियोस भी नहीं अपलोड कर पाते, क्योंकि कई बार तो हमें फीडबैक ही नहीं मिलता है। ठीक है, तो मैं ये चाहता हूँ कि आप लोगों को अगर लेक्चर पसंद आए तो आप लोग उसका फीडबैक ज़रूर दें। फिर हम लोग NIDHISHRI ACADEMY का ऐप भी डिज़ाइन कर रहे हैं, वेबसाइट पर भी काम हो रहा है ताकि आपको पीडीएफ दिला सकें। तो ये सारी चीज़ों के चलते कई बार लेक्चर लेट हो जाते हैं, लेकिन एक एक लेक्चर में काफ़ी रिसर्च है। अ, सारे टॉपिक और सारे फैक्ट्स जो हैं वो गवर्नमेंट की वेबसाइट से लिए गए हैं और गवर्नमेंट की वेबसाइट से कोट किए गए हैं। तो आप इस चैनल को फॉलो करें, जॉट डाउन करें, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो लिखें और इस चैनल के साथ जुड़े रहें। शेयर ज़रूर करें अ, अगर आपको कोई लेक्चर पसंद आता है तो। चलिए आज हम लोग पढ़ने वाले industrial growth trends and challenges, ये Mains का टॉपिक है, लेकिन इससे बहुत सारे फैक्ट्स निकल कर सामने आते हैं जो prelims में सीधे-सीधे पूछ लेते हैं। भाई आपको मध्य प्रदेश में इंडस्ट्रीज़ की लोकेशन, उनका ग्रोथ ट्रेंड और, और, अ, इंडस्ट्रियलाइजेशन में क्या चैलेंजेस आ रहे हैं वही पढ़ने हैं ना। उसके अंदर बहुत सारे फैक्ट्स हैं और ये फैक्ट्स prelims में सीधे आते हैं, वो हमसे बनते नहीं हैं। तो आपको Mains और prelims की स्टडी को एक साथ करना है और, अ, सेपरेट आउट करना है कि भाई prelims का ये पोर्शन है, Mains का ये पोर्शन है।
ऑल राइट, तो चलिए ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करते हैं, शुरू करते हैं। तो मध्य प्रदेश का इंडस्ट्रियल सेटअप कुछ ऐसा है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सात अलग-अलग इंडस्ट्रियल क्लस्टर हैं, इंडस्ट्रियल सेंटर हैं, इंडस्ट्रियल हब हैं। ग्वालियर, सागर, भोपाल, इंदौर, उज्जैन, जबलपुर, रीवा, ये इंडस्ट्रियल हब हैं। इनके अगल-बगल या इनके अराउंड इंडस्ट्रीज़ डेवलप होंगी। जैसे आप ऊपर देख सकते हैं ग्वालियर में तो एक लॉजिस्टिक पार्क बना दिया गया शिवपुरी में। फिर उसके बाद एक और इंडस्ट्रियल एरिया वहाँ पे ग्रो हो रहा है मुरैना के पास, ठीक है। तो ये पहले इनको औद्योगिक क्षेत्र विकास निगम कहा जाता था। औद्योगिक औद्योगिक केंद्र विकास निगम क्या है, ये एक तरह का कॉरपोरेशन था कि भाई इन इसके साथ ऑफिस थे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ग्वालियर, सागर, भोपाल, उज्जैन, इंदौर, रीवा, इनके सात ऑफिसेस थे और ये एक कॉरपोरेशन की तरह काम किया करता था। अब क्या किया गया कि इन सात को क्लब कर दिया गया पाँच में, भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, रीवा। तो जो सागर वाला क्षेत्र है उसको भोपाल में ऐड कर दिया गया, ठीक है, और उज्जैन वाले क्षेत्र को इंदौर में मर्ज कर दिया गया। अब औद्योगिक केंद्र विकास निगम लिमिटेड को रीस्ट्रक्चर किया गया है ना, और इसका नया नाम रख दिया गया M P I D C, Madhya Pradesh industrial development corporation. तो ये मतलब एक ज़्यादा अच्छी तरीके से इनका एक स्ट्रक्चर्ड ग्रोथ हो, शायद इसलिए ये काम किया गया है। इसका रीस्ट्रक्चर हुआ है, M P I D C हो गया है ये अब M P industrial development corporation. और ये जो पांच आपको दिखाई दे रहे हैं, भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, रीवा, ये अब इसके पांच रीजनल ऑफिसेज हैं। हर रीजनल ऑफिस में एक कोई एमडी होगा, कोई डायरेक्टर लेवल का अधिकारी होगा, और ये जो पूरा M P I D C है वो principal secretary industry industrial development के अंडर आता होगा। तो ये इस तरह का इसका पूरा ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप है। ये भी जानना ज़रूरी है, तो आप जान चुके हैं। तो मध्य प्रदेश इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के पांचों रीजनल ऑफिसेज का एक मैप में आप देख सकते हैं। इस मैप का आप स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लें। इसमें सागर के कुछ एरियाज़ जो है भोपाल में आ गए हैं, सागर के कुछ इंडस्ट्रियल एरियाज़ को भोपाल में रख दिया गया है। मैक्सिमम इंडस्ट्रियल एरियाज़ जो है ग्वालियर के पास चले गए हैं। इसमें दिया भी है ग्वालियर एंड सागर रीजन को एक साथ लिखा है, इंदौर एंड उज्जैन रीजन को एक साथ लिखा है। तो ये पांच रीजनल ऑफिसेज हैं आपके। सारे ग्रोथ सेंटर लिखे हैं, कौन कौन सी की इंडस्ट्रीज़ कहाँ पर हैं ये भी लिखा हुआ है कि ग्वालियर एंड सागर रीजन जो है किस लिए प्रसिद्ध है, भाई फूड प्रोसेसिंग के लिए है, माइनिंग के लिए है, एफएमसीजी के लिए है, टेक्सटाइल के लिए है। प्लस इंदौर उज्जैन रीजन में आप देखें तो फार्मास्यूटिकल्स आपको दिख जाएंगे, IT दिख जाएगा, ऑटोमोबाइल दिख जाएगा। तो इस मैप को आप सुरक्षित रखें अपने पास। अब government of MP setup to promote industries. अब भाई गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश की ऐसी क्या आंतरिक संरचना है कि वो इंडस्ट्रियल ग्रोथ को प्रमोट कर रहा हो।
इसके लिए एक डेडिकेटेड डिपार्टमेंट है, department of industrial policy and investment promotion. ये उन इन्वेस्टमेंट को फैसिलिटेट करता है जिनकी लागत दस करोड़ से ऊपर हो। अगर मैं कोई इन्वेस्टमेंट मध्य प्रदेश में लेकर आ रहा हूँ, मुझे मान लीजिए कोई फैक्ट्री लगानी है, अगर उसकी लागत दस करोड़ से ऊपर है तो मुझे लैंड एलोकेट करवाना प्लस जो भी नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, जो भी मूलभूत सुविधाएँ हैं वो मुहैया करवाना इस डिपार्टमेंट का काम है। अब इसके अलावा होते हैं कुछ लघु उद्योग जिनको हम लोग एम एस एम ई कहते हैं। तो इसके लिए एक अलग डिपार्टमेंट है, department of micro small and medium enterprises. तो भैया इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? Simple, promotion of economic development in the state through industrialisation, औद्योगिकीकरण करना है और विकास करना है। अट्रैक्टिंग प्राइवेट कैपिटल इन्वेस्टमेंट, जो प्राइवेट ओनर, जो प्राइवेट कैपिटल को अट्रैक्ट करना कि भाई जो बहुत बड़े बड़े उद्योगपति हैं, जो रिलायंस के मालिक हैं, जो अमेज़ॉन के मालिक हैं, वो अपना कोई अपनी कोई शाखा जो है मध्य प्रदेश में खोलें, इन्वेस्टमेंट करें मध्य प्रदेश में ज़्यादा से ज़्यादा। ये चीज़ें जो है सुनिश्चित करते हैं ये डिपार्टमेंट और इसके ही लिए काम करते हैं। अब D I P and I P, department of industrial policy and industrial promotion, ये किस तरीके से निवेश को अट्रैक्ट करेगी, कैसे औद्योगिकीकरण करेगी, उसके लिए क्या गाइडलाइंस है, उसके लिए क्या प्लान ऑफ एक्शन है इनके पास। तो ये छः चरणों में काम कर रहे हैं। पहला, ये ब्रांड MP को प्रमोट करते हैं कि भाई there is a there is a brand called MP, आप यहाँ पे इन्वेस्ट करिए, यहाँ पे ये सारी सुविधाएँ मिलेंगी आपको, ठीक है। और ब्रांडिंग करने के लिए क्या करना पड़ता है? ब्रांडिंग करने के लिए जो है एक तो आपका वेब पोर्टल हो जहाँ पे सारे इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड सारी जानकारी हो। दूसरी बात, आप अलग-अलग समिट्स में भाग लें और निवेशकों को जो है लुभाएं। दूसरा तरीका है डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर। भाई इंडस्ट्रीज़ ऐसे तो लग नहीं जाएंगी, सबको एक इंफ्रास्ट्रक्चर ज़रूरी होता है। फॉर एग्जांपल इंडस्ट्री तो लग गई लेकिन कोई फॉरवर्ड और बैकवर्ड लिंकेजेस ही नहीं है। इंडस्ट्री लग गई लेकिन कोई रोड ही नहीं है, ठीक है। इंडस्ट्री तो है लेकिन पावर की सुविधा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें जो है इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ज़रूरी कहलाती हैं। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, तीसरा चीज़ है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस। अब मान लीजिए कि इंडस्ट्री तो लग गई लेकिन अंदर काम ही नहीं हो पा रहा, लाल फीताशाही बहुत ज़्यादा है, ब्यूरोक्रेटिक हसल बहुत ज़्यादा है, हर समय उन कोई रेड कर रहा है, कोई कोई कुछ दिक्कत कर रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप इसको इस तरह से सोचें कि बिहार, बिहार में इंडस्ट्रियल ग्रोथ क्यों नहीं है? भाई बिहार में इंडस्ट्री लगती है, वहाँ पे कोई काम ही नहीं करने देता, वहाँ पे फ्यूडल लॉर्ड्स बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ पे तो तुरंत रंगदारी मांगने लगते हैं, रंगदारी टैक्स वसूलने लगते हैं, अधिकारी से लेके नेता तक हर आदमी वहाँ पे इंडस्ट्रियों से कमाता है, ठीक है। तो इस तरह की जगहों पे फिर उसके बाद निवेश ज़्यादा नहीं होते हैं, औद्योगिकीकरण ज़्यादा नहीं हो सकता, कौन वहाँ पे अपना पैसा फंसाएगा। तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस जो है ज़रूरी है।
फिर फैसिलिटेशन, और फिर लास्ट में आ गए cabinet committee on investment promotion की एक भाई कैबिनेट कमेटी है, मतलब जो डेडिकेटेड है इन्वेस्टमेंट के लिए, ठीक है। फैसिलिटेशन में आप ये सारी चीज़ें बोल सकते हैं कि भाई टैक्स से रिलेटेड क्या सुविधाएँ मिल रही हैं, कि कोई चीज़ जो है फैसिलिटेट कर भी, करवा भी पा रहे हैं कि नहीं इंडस्ट्रियल ग्रोथ को, तो ये सारी चीज़ें। अब इसी को आ, हम लोग पढ़ना चालू करते हैं, ब्रांड MP से शुरू करेंगे। पहला, promoting brand MP. Single window online system created for approvals, exemption and reimbursement. अब इसमें क्या है कि पहले तो ब्रांड MP को बनाना कि MP एक ब्रांड है, और अपना वेब पोर्टल डिज़ाइन करना जहाँ पर वो अप्रूवल्स ले सकें, साथ में क्या छूट दे रहे हैं, रीइंबर्समेंट कितना है, मोड ऑफ रीइंबर्समेंट क्या है, ये सारी जानकारियाँ उपलब्ध कराई जाएंगी कहाँ, किसको, इन्वेस्टर्स को, ठीक है। Government of Madhya Pradesh participates in various national and international exhibition, trade fairs, investor summits and conferences to promote Madhya Pradesh. Brand MP को सुनिश्चित करने के लिए ये ज़रूरी है कि अपने आप को थोड़ा सा एडवर्टाइज़ की जाए कि हाँ जो मध्य प्रदेश है वो इन्वेस्टमेंट्स के लिए ओपन है। तो उसके लिए क्या है, बहुत सारे ट्रेड फेयर का आयोजन करना, बहुत सारे एग्जीबिशन लगाना, ये सारे काम करता है मध्य प्रदेश। दूसरी चीज़ क्या है, development of industrial infrastructure, new land acquisition for industrial developments from government और प्राइवेट ओनर्स। ज़मीन सुनिश्चित कराना, ज़मीन जो है लैंड एक्वायर करना किसी भी एक्टिविटी के लिए, चाहे वो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी हो या, या दूसरे जो आ, काम होते हैं गवर्नमेंट के, कि फॉर एग्जांपल अगर रेलवे लाइन पास करना करानी है और किसी के खेत के ऊपर से जा रहा है, तो ये बहुत ही कम्बरसम प्रोसेस होता है। तो ज़मीन एक्वायर करना अपने आप में बड़ा टेढ़ी खीर है। तो इसमें क्या होता है कि अधिकतर जब गवर्नमेंट लैंड एक्वायर करती है, फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने कोई ज़मीन एक्वायर करी और वो किसी इंडस्ट्रियलिस्ट को दे दिए, अधिकतर क्या होता है, जनरली क्या होता है कि वो लीज़ पर कंपनियों को ज़मीन देती है, ठीक है, किसानों से ज़मीन ले लिया, कंपनियों को दे दिया। फिर develop entire essential infrastructure such as water, power and roads by availing funding from state और सेंट्रल गवर्नमेंट और loan from financial institution, responsible for operation and maintenance of developed infrastructure in industrial area. तो इसमें क्या है कि कोई भी इंडस्ट्री ऑन इट्स ओन तो रन नहीं होती, पानी, पावर सप्लाई ये सब मुहैया करवाना पड़ता है, प्लस कई बार फिनेंशियल सेक्टर से लोन भी दिलवाना। जैसे फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनाई कि आप टेक्सटाइल से रिलेटेड कोई कारखाना लगाएंगे, फॉर एग्जांपल कि टेक्सटाइल से रिलेटेड आप कोई कारखाना लगाते हैं तो आपको दो परसेंट की सब्सिडी मिलेगी।
अब ऐसे केस में क्या होता है, सरकार सरकार जो है पार्टी बन जाती है कि फिनेंशियल इंस्टीट्यूशंस आपको लोन दे दें। फॉर एग्जांपल फिनेंशियल इंस्टीट्यूशन आपको आठ परसेंट पे लोन दे रहे हैं, अब बाकी का जो दो परसेंट है वो गवर्नमेंट रीइम्बर्स करेगी, ये ये गवर्नमेंट फिनेंशियल इंस्टीट्यूशन को इंश्योर कराती है, ठीक है। तो जो फिनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है उनको भी कोई दिक्कत नहीं और आपको भी लोन आराम से मिल जाता है, ठीक है। अब तीसरा पॉइंट है ease of doing business. Ease of doing business बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके लिए D I P and I P, department of industrial policy and investment promotion क्या कर रहा है, इन्होंने एक इन्वेस्ट पोर्टल डिज़ाइन किया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है invest portal. It is being developed for monitoring of entire life cycle of investment projects right from the receipt of intention to invest to grounding and completion. एक तो इसका ये काम है इन्वेस्ट पोर्टल का कि ये आप रियल टाइम मॉनिटरिंग कर सकते हैं, मतलब जब से आपको अप्रूवल मिला, इंटेंशन टू इन्वेस्ट जब आपका स्वीकार किया गया, तब से लेकर कंप्लीशन तक आप अपने प्रोजेक्ट पर नज़र रख सकते हैं। The portal will provide a single sign on platform to the investor to procure all the approvals, permission and facilities. सारे अप्रूवल हर तरीके के, हर डिपार्टमेंट से अप्रूवल, परमिशन आपको एक साथ मिल जाएगी एक ही जगह से, यही काम है। फिर चौथा है फैसिलिटेशन। फैसिलिटेशन में क्या है, M P I D C, Madhya Pradesh industrial development corporation facilitates investors and answers their queries via phone and emails, ठीक है। एक संवाद स्थापित किए रहते हैं इन्वेस्टर से कि किसी भी तरीके की क्वेरी हो तो उसका आंसर निराकरण हो। A relationship manager is appointed for all investment intention of above rupees ten crore. अगर दस करोड़ से ऊपर का इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट है तो आप लोगों ने देखा होगा कि अगर आप किसी प्राइवेट बैंक में आपका खाता हो और आप प्रीमियर, प्रीमियम कस्टमर हो उनके, तो एक रिलेशन मैनेजर बैंक वाले अपॉइंट कर देते हैं जो आपकी सारी क्वेरीज को सुलझाता है, प्लस आपको बहुत सारे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस भी बताता है। तो यदि दस करोड़ से ऊपर का इन्वेस्ट कर रही है कोई इंडस्ट्री मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश सरकार क्या करेगी, एक रिलेशन मैनेजर अपॉइंट कर देगी जो गाइड करेगा उसे रिगार्डिंग बहुत सारी चीज़ें, regarding permissions, regarding approvals, regarding investments etcetera etcetera. फिर cabinet committee on investment promotion, एक एकदम हाई प्रोफाइल कैबिनेट कमेटी बनाई गई जो सौ करोड़ से ऊपर, अगर आपका इन्वेस्टमेंट सौ करोड़ है या सौ करोड़ से ऊपर है तो उसको मेगा प्रोजेक्ट बोला जाएगा। और मेगा प्रोजेक्ट से रिलेटेड जितने भी फिजिकल इंसेंटिव्स होते हैं वो आपको दिए जाएंगे। सैंक्शंस, अब cabinet committee on investment promotion करती क्या, sanctions special physical incentives and customise packages for mega projects with investment in parts and machineries of over rupees hundred crore. तो अगर सौ करोड़ से ऊपर का इन्वेस्टमेंट है तो आपके मतलब बिल्कुल आप रॉयल इन्वेस्टर हैं, आपको बहुत सारी सुविधाएं मिलेंगी।
Creating conducive policy framework. Conducive policy framework किस चीज़ के लिए कंड्यूसिव, ताकि आप Industrial Growth हो पाए या इंडस्ट्रीज़ फ्लरिश हो पाए। इसमें पहले क्या होता था कि अभी tax delinked investment assistance ranging from rupees four crore to rupees two seventy crore based on the amount of investment in plant and machineries with 1.5 times investment incentive for food processing industries. इसमें क्या होता था कि अब अभी जब कमलनाथ सरकार, जब तक कमलनाथ सरकार थी, उन्होंने क्या किया, tax de tax de linked investment assistance. पहले क्या होते थे, जितने भी इन्वेस्टमेंट असिस्टेंस थे वो आपके टैक्स से रिलेटेड होते थे, और जितने भी जो असिस्टेंस था वो डिपेंड करता था कि आप टैक्स कितना दे रहे हैं। You understand? सारे जो असिस्टेंस थे वो ये था कि आप अपना टैक्स कैसे, टैक्स लाइबिलिटी कैसे कम कर सकते हैं या टैक्स कैसे बचा सकते हैं। इसके अलावा भी ये तो टैक्स लिंक्ड असिस्टेंस हो गया, इसके अलावा जितने भी असिस्टेंस हैं चार करोड़ से लेके दो सौ सत्तर करोड़ तक अगर आप फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री लगा रहे हैं तो आपको डेढ़ गुना और ज़्यादा संभावनाएँ हैं। तो अब जो असिस्टेंस है वो डिपेंड कर रहा है कि आपका प्लांट और मशीनरी में कितनी खपत है। सिर्फ टैक्स से रिलेटेड आपको असिस्टेंस नहीं मिल रहा है। मतलब कहने का ये मतलब है कि हर वो पॉलिसी मध्य प्रदेश सरकार अपना रही है ताकि इन्वेस्टर जो है, इन्वेस्टर को लुभाया जा सके, इन्वेस्टर जो है मध्य प्रदेश को छोड़कर कहीं और ना चला जाए कि गुजरात चला गया इन्वेस्ट करने या कर्नाटक चला गया। इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स का मोटिव क्या है? Industrial corridors recognise the interdependence of various sectors of the economy and offer effective integration between industry and infrastructure leading to overall economic and social development. भाई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का ये मतलब है कि दो कॉम्प्लीमेंट्री इंडस्ट्रीज़ को, दो पूरक इंडस्ट्रीज़ को अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ कनेक्ट कर देना। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कहीं पे फर्नीचर की इंडस्ट्री है, फर्नीचर बन रहे हैं वहाँ पे, इसका ये मतलब है कि आसपास जो है कहीं टीक प्लांटेशन हो रहा होगा, सागौन की खेती हो रही होगी। अब आपने जहाँ पे सागौन की खेती हो रही है उसको फर्नीचर की इंडस्ट्री से अच्छे रोड के माध्यम से जोड़ दिया और, और, और लॉजिस्टिक्स हब बना दिए कि, अ, कि जो टीक प्लांटेशन है इतने लोड होके ट्रक जाएँगे फर्नीचर इंडस्ट्री तक, ठीक है। तो इसके आसपास क्या होगा, बहुत सारी एंसिलरी इंडस्ट्रीज़ खुल जाएँगी। एंसिलरी इंडस्ट्रीज़ मतलब कुछ छोटे उद्योग ऐसे खुल जाएँगे जो फर्नीचर की पॉलिशिंग कर रहे होंगे, फिर कुछ ऐसे उद्योग खुल जाएँगे जो प्लाईवुड बना रहे होंगे। तो आपने दो कॉम्प्लीमेंट्री इंडस्ट्रीज़ को कनेक्ट किया ना वाया इंफ्रास्ट्रक्चर, वाया कॉरिडोर, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, दोनों चीज़ें फलती फूलती हैं। इधर फर्नीचर की इंडस्ट्री ग्रो करेगी, उधर टीक प्लांटेशन भी, जो टीक प्लांटेशन का जो ओनर होगा वो भी प्रमोट होगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा टीक उगाऊँ, क्योंकि ये अब मेरा रॉ मटेरियल है उस फर्नीचर इंडस्ट्री के लिए, राइट। तो ये बहुत सारे इंडस्ट्रियल कॉरिडोर दिए हुए हैं, मतलब चार कॉरिडोर हैं, भोपाल इंदौर, भोपाल से बीना, जबलपुर कटनी, फिर सतना सिंगरौली हो गया, मुरैना ग्वालियर, ये जो पूरा ग्रिड रीजन हो गया, ये है अपना इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट कॉरिडोर। तो इसको भी एक बार देखें और इसका स्नैपशॉट ज़रूर लें। Trends, अब इंडस्ट्रियल ग्रोथ का ट्रेंड क्या है? इंडस्ट्रियल ग्रोथ देखिए इसमें क्या है कि अगर क्वेश्चन ज़्यादा नंबर का आ जाए तो इसमें इस पूरे स्लाइड में आपको बहुत सारा मटेरियल मिलेगा ट्रेंड इस इंडस्ट्रीज़ का लिखने में। फॉर एग्जांपल मध्य प्रदेश जो है ये मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज़ मध्य प्रदेश में ज़्यादा होंगी। क्यों? क्योंकि मध्य प्रदेश में मिनरल्स बहुत ज़्यादा हैं। मध्य प्रदेश में एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ ज़्यादा होंगी। क्यों? क्योंकि मध्य प्रदेश जो है प्राइमरीली एक एग्रीकल्चरल डोमिनेटेड स्टेट है। ठीक है, मध्य प्रदेश में आ, कुछ कुछ इंडस्ट्रियल क्लस्टर्स हैं, जैसे जो हम लोग ने चार पांच नाम देखे, रीवा हो गया, ग्वालियर है, भोपाल है, इंदौर है, ठीक है। तो जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो रहा है इन्हीं क्लस्टर्स के आसपास हो रहा है। तो कुछ ऐसे रीजन है जैसे सदर्न मध्य प्रदेश हो गया या साउथ ईस्टर्न मध्य प्रदेश हो गया, जहाँ पे मंडला सिवनी वाला रीजन आ गया, सदर्न में आपका ये बुरहानपुर, बड़वानी और खंडवा वाला रीजन है। तो यहाँ पे कोई ऐसा कोई ये इंडस्ट्रियल हब है नहीं, तो इंडस्ट्रियल ग्रोथ यहाँ पे नहीं हो रही है, राइट। लेकिन फिर भी आप देख लीजिए यहाँ पे जो लिखा है, MP has made more headlines due to progress in agriculture than in industrial production. वही जो मैंने बोला कि एग्रीकल्चरल डोमिनेटेड स्टेट है। MP tops the chart in production of pulses, soybean, gram, onion, garlic, but no such headways are seen in manufacturing. Manufacturing में मध्य प्रदेश अभी भी पीछे है। एग्रीकल्चर डोमिनेटेड है, पल्सेस सबसे ज़्यादा उगती हैं यहाँ पे, सोयाबीन के लिए फेमस है, ओनियन, गार्लिक, बट ऐसी कोई लीडिंग इंडस्ट्री नहीं है मध्य प्रदेश में। Industry in the state has been growing nine nine percent annually and now accounts for twenty three percent share of G D P. तो ये आ, कुछ फैक्ट्स भी याद रखने हैं कि इंडस्ट्रीज़ का, इंडस्ट्रियल सेक्टर्स का शेयर अब ट्वेंटी थ्री परसेंट हो गया है और नौ परसेंट के साथ इंडस्ट्रीज़ ग्रो कर रही हैं। Industrial activities mainly concentrated in regions like Indore, Gwalior, Bhopal, Jabalpur and Rewa, जैसा कि मैंने बताया। These are major cities of MP where infrastructures are already better developed. यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर्स अच्छा है, रोड अच्छी है, लाइट अच्छी है, पावर सप्लाई अच्छी है, पानी की सुविधा है, तो यहाँ पे इंडस्ट्रीज ग्रो कर रही हैं। However, industrial growth in southern and eastern region of Madhya Pradesh are still lopsided. South या ईस्टर्न या साउथ ईस्टर्न जो खासकर मध्य प्रदेश है, जो पूरा अपना जंगल वाला रीजन है, ठीक है, वहाँ पे तो इंडस्ट्रीज़ नहीं ग्रो कर रही हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है इंडस्ट्रियल ग्रोथ का ट्रेंड आपको बताना है अगर पूछा जाए तो। फिर अब मुख्यतः मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की इंडस्ट्रीज़ हैं वो भी देख लेते हैं, टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज़। तो यहाँ पे एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हैं। अब एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़, एग्रीकल्चर से रिलेटेड इंडस्ट्रीज़। अब यहाँ पे एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ क्यों है? क्योंकि in MP there are five crop zones, eleven agro climatic zones and four soil types.
चार सॉइल टाइप है, ग्यारह एग्रो क्लाइमेटिक जोन है, तो जाहिर सी बात है एग्रीकल्चर से रिलेटेड इंडस्ट्रीज तो यहाँ फ्लरिश होनी ही थी। Hence mammoth agri business potential. Food parks, eight integrated and modern food parks are operating in the state. अब इसमें फूड पार्क में भी क्या है, छः फूड पार्क हैं, दो मेगा फूड पार्क हैं। तो मेगा फूड पार्क पहले देख लें, इंदस मेगा फूड पार्क ये खरगोन में है। दूसरा अवंती मेगा फूड पार्क, इसको याद रखिएगा, ये देवास में है। छः अन्य फूड पार्क हैं, निमरानी में है खरगोन, मनेरी में है मंडला, बबई में है होशंगाबाद, जग्गा खेड़ी में है मंदसौर में, एक बोर गांव है छिंदवाड़ा वहाँ पे है, और मालनपुर भिंड में है। तो ये यहाँ, इससे यहाँ ये चीज़ें जो हैं हमारी फैक्चुअल हो गई। ये छः फूड पार्क हैं जो फैक्ट्स हमें याद रखने हैं, प्लस दो मेगा फूड पार्क याद रखने हैं। इसमें समझने वाली क्या बात हो गई कि एग्रीकल्चर डोमिनेटेड स्टेट है, ग्यारह एग्रो क्लाइमेटिक जोन है, चार अलग अलग तरह की सॉइल टाइप्स हैं, पांच क्रॉप जोन है मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो ये एग्री बेस्ड इंडस्ट्रीज़ के लिए बहुत ही अच्छा एक इकोसिस्टम मध्य प्रदेश प्रोवाइड कराता है। अब प्रोसेसिंग क्लस्टर्स देख लीजिए, ये फूड प्रोसेसिंग क्लस्टर्स जो हैं वो चाहे डेयरी प्रोडक्ट के हों, इंदौर, उज्जैन, भोपाल में fruits and vegetable, flour milling, rice milling, pulse processing, cane and bamboo, Mandsaur, Neemuch, Jhabua, ये जो शुगर केन इंडस्ट्रीज़ है ये मंदसौर, नीमच, मंदसौर, नीमच, झाबुआ, धार, उज्जैन यहाँ पे लोकेटेड हैं। फिर उसके बाद स्पाइसेस प्रोसेसिंग रतलाम में हो गया, उज्जैन, इंदौर। तो ये सारी चीज़ें प्रोसेसिंग क्लस्टर्स भी आप लोग ध्यान से देखें। और ये है पूरा फूड प्रोसेसिंग या एग्री बेस्ड इंडस्ट्रीज़ का एक मैप, जहाँ पे इसमें सेवन फूड पार्क लिखा है, इन्होंने बड़ौदी शिवपुरी को भी जोड़ा है। हालांकि Barodi Shivpuri is not a food park, it is a food processing centre. But anyways आप ये मैप को आराम से देखें, ये गवर्नमेंट ऑफ MP की साइट से लिया गया मैप है। यहाँ पे सारे मेगा फूड पार्क आपको दिख जाएंगे। अवंती मेगा फूड पार्क देखिए दिख रहा है, इंदस फूड पार्क जो खरगोन वाला है वो दिख जाएगा। तो एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन के लिए ये मैप अच्छा है, इसका आप स्क्रीनशॉट चाहें तो ले लें। अब इतना समझ में आ गया हो तो अब आगे चलते हैं। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जो है इंदौर में है primarily. Indore commercial capital of central India and surrounding areas Pithampur and Dewas constitute automobile and engineering hub of Madhya Pradesh. Pithampur जो है एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन भी है, एस ई है। Pithampur auto cluster has over ninety large and seven hundred small and medium enterprises units. अब पीथमपुर जो है, जो है डेट्रॉइट माना जाता है मध्य प्रदेश का। यहाँ पे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ हैं, तो जाहिर सी बात है उसके आसपास बहुत सारे एंसिलरी इंडस्ट्रीज़ भी जनरेट हो गए होंगे। वही है ये seven hundred S M E. Along with Pithampur there is a strong O E M, original equipment and manufacturing base in Bhopal, Jabalpur, Ujjain and Gwalior area of Madhya Pradesh.
ओ ई एम मतलब होता है कि फॉर एग्जांपल अगर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ है तो उनके इक्विपमेंट्स और पार्ट्स बनाने वाले। फॉर एग्जांपल कि ऑटोमोबाइल में बहुत सारी चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक्स की भी यूज़ होती हैं, तो कोई इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ कर रहा है, तो कोई टायर बना रहा है, तो कोई चेसी बनाने के काम कर रहा है, ठीक है। और भोपाल जो है इंडस्ट्रियल कॉरिडोर से जुड़ा भी हुआ है इंदौर से, तो जाहिर सी बात है भोपाल कॉम्प्लीमेंट्री इंडस्ट्री होगी जो ओ ई एम मैन्युफैक्चर करता होगा, और पीतमपुर में ऑटोमोबाइल का कारखाना होगा। बहरहाल ये बगल में एक मैप है जहाँ पे आप ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ देख सकते हैं मध्य प्रदेश में कहाँ कहाँ है। ग्वालियर, जबलपुर मेन तो पीथमपुर में ही है, फिर उसके बाद उज्जैन, भोपाल, ये सारी जगहें। फिर आ गए फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ पर। अब फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ मध्य प्रदेश में क्यों है? क्योंकि huge population base in Madhya Pradesh, भाई कस्टमर तो पहले से मौजूद हैं। दूसरी बात कैपेसिटी बिल्डिंग, यानी आपको स्किल्ड वर्कफोर्स मिलेगा कि नहीं, तो देखते हैं। Ensuring skilled man power because of institutions like Indian Institute of Science Education and Research Bhopal, a dedicated pharmaceutical centre of excellence in Hari Singh Gour University. तो एक स्किल्ड मैन फोर्स जो है वो तो मध्य प्रदेश में अवेलेबल है ही, इतने बड़े बड़े कॉलेजेस हैं फार्म फार्मेसी से related. B R Nahata college of pharmacy Mandsaur, Indore institute of pharmacy and many others. तो there there are skilled man force available in Madhya Pradesh. फिर Indore, a pharmaceutical hub of state, the city houses India's one of the biggest pharmaceutical trade house Dawa Bazaar. This complex contains a large number of wholesale and retail outlet of manufacturers. तो यहाँ पे इंदौर में दवा बाज़ार नाम का एक पूरा कॉम्प्लेक्स है, फार्मास्यूटिकल कॉम्प्लेक्स है। यहाँ पे बहुत सारे होलसेल एंड रिटेल आउटलेट्स आपको मिल जाएंगे फार्मास्यूटिकल से related. Presence of ancillary industries in Bhopal, Ujjain, Pithampur and Dewas gives greater impetus to pharma ecosystem. The biotech park is proposed to be established at Chira Khan village, Pithampur. इसके अलावा एक बायोटेक पार्क भी है, अभी तक बना नहीं है, निर्माणाधीन अवस्था में है, लेकिन ये बनाया जाएगा पीतमपुर में, कहाँ पे? चीरा खान विलेज में। Madhya Pradesh strongly promotes E S D M sector in the state, electronic system and design manufacturing. इसके पीछे रीज़न ये है कि मध्य प्रदेश ने जो भी टेक्नोलॉजी इंसेंटिव्स, जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम्स हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग इंसेंटिव स्कीम्स हैं, जैसे सोलर मिशन हो गया, डिजिटल इंडिया हो गया, स्मार्ट स्मार्ट सिटी मिशन हो गया, इन सब चीज़ों पर मध्य प्रदेश ने भी एकदम आगे बढ़कर साझेदारी दिखाई है। क्योंकि जाहिर सी बात है पंद्रह साल तक बीजेपी की गवर्नमेंट थी मध्य प्रदेश में, अभी भी बीजेपी की गवर्नमेंट है और सेंटर में भी सेम गवर्नमेंट है, तो दोनों के इंटेंट जो है दोनों के इंटेंट जो है वो एक जैसे होने चाहिए। तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है डिजिटल इंडिया पे फोकस करेगी तो मध्य प्रदेश भी डिजिटल इंडिया पे फोकस करेगा। तो उसके लिए मध्य प्रदेश का जो है E S D M electronic system and design manufacturing काफ़ी मजबूत होना चाहिए। उसके लिए इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर्स हैं, भोपाल में, जबलपुर में, इंदौर में, ग्वालियर है। इसके अलावा गवर्नमेंट अपनी तरफ से कौन कौन से इम्पेटस दे रही है। गवर्नमेंट की अपनी पॉलिसी है IT policy and analogue semiconductor fabrication investment policy. उसके तहत बहुत सारे फिनेंशियल इंसेंटिव्स मिलते हैं। फॉर एग्जांपल कैपिटल सब्सिडी मिल जाती है, इंटरेस्ट सब्सिडी मिल जाती है, टैक्स रीइंबर्समेंट हो जाता है, बहुत सारी सुविधाएँ मिल जाती हैं। तो अगर इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड आप कुछ इन्वेस्ट कर रहे हो तो मध्य प्रदेश की अपनी IT policy है भाई, उसके हिसाब से वो बहुत सारी चीज़ें आपके लिए सब्सिडाइज हो जाएंगी। और मध्य प्रदेश प्रमोट भी करता है कि इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड एक्टिविटीज़ को। टेक्सटाइल इंडस्ट्री, टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुई है बिकॉज ऑफ लॉकडाउन और because of GST. Government of India भी बहुत कुछ कर रही है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को रिवाइव करने के लिए। ये जब हम लोग जी ओ आई स्कीम्स पढ़ेंगे तो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के बारे में और भी अच्छे से देखेंगे। लेकिन बहरहाल मध्य प्रदेश के पॉइंट ऑफ व्यू से MP is the fifth largest cotton producing state in India with countries 4.5% cotton is produced in Madhya Pradesh. पूरे कंट्री का साढ़े चार परसेंट कॉटन जो है मध्य प्रदेश में प्रोड्यूस होता है। और हो भी क्यों ना, मध्य प्रदेश में मालवा है, मालवा में मतलब ब्लैक सॉइल है और ब्लैक सॉइल मतलब कॉटन की खेती। तो कॉटन यहाँ पे क्यों है, इसका रीज़न तो आपको समझ में आ गया। In terms of textile industry, Madhya Pradesh is a traditional hub but it lacks optimum forward linkages. एक पुराने ज़माने से जो है ट्रेडिशनली टेक्सटाइल का बहुत कुछ काम होता आ रहा है, बट फॉरवर्ड लिंकेजेस मिसिंग है। मतलब एक बार अगर प्रोडक्ट बन गया तो उसकी मार्केटिंग कैसे की जाए, उसको मार्केट तक लाया कैसे जाए, लोगों को कैसे अवेयर किया जाए, ये चीज़ें मिसिंग हैं, राइट। मेजर टेक्सटाइल क्लस्टर्स हालांकि इंदौर में है, बुरहानपुर में है, काफ़ी ज़्यादा कॉटन प्रोड्यूसिंग जगह है बुरहानपुर, जबलपुर है, छिंदवाड़ा है। अपैरल पार्क लोकेटेड है, ये ए सी जी इंदौर के अंदर ही है अपैरल पार्क इंदौर में। रेडीमेड गारमेंट कॉम्प्लेक्स है इंदौर परदेसीपुरा में। फिर एक C L C textile park है, ये छिंदवाड़ा में है, पंधुरना में, ठीक है। तो ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री का एक मोटा मोटा हिसाब है। फिर आ जाते हैं cement industry. Madhya Pradesh ranks third in cement production in India, Satna district being the main source. Madhya Pradesh की तीसरी रैंक आती है सीमेंट प्रोडक्शन में इंडिया में। पहली रैंक शायद आंध्र प्रदेश की है, सेकंड राजस्थान की है, थर्ड नंबर पे मध्य प्रदेश है। आप लोग भी इसको क्रॉस चेक कर लीजिएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी के डाटा के अनुसार क्रॉस चेक कीजिएगा।
State accounts for around 12% of India's total cement production capacity and consumes 40% of the total production. ठीक है। Easy availability of coal and limestone deposits. Limestone deposit कहाँ मिल जाएंगे? दमोह पन्ना एरिया में, रीवा रीजन के आसपास। Considered highly prospective regions for cement manufacturing. तो सीमेंट यहाँ पे काफ़ी मैन्युफैक्चरिंग होती है। लाइमस्टोन और कोल इसका जो है रॉ मटेरियल है सीमेंट का। कोल और लाइमस्टोन की भरमार है मध्य प्रदेश में, इसलिए यहाँ पे सीमेंट इंडस्ट्री फ्लरिश हो रही है। सतना हो गया, रीवा हो गया, ये सारी जगहें जो हैं सीमेंट प्लांट है मध्य प्रदेश में। सीमेंट इंडस्ट्री का एक बार हम लोग ने आउटलुक देख लिया, तो अब चलते हैं कि ऐसे कौन से सेंट्रल पी एस यूज़ हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कौन से पी एस यू हैं जो मध्य प्रदेश में कार्यरत हैं। जैसे गेल इंडिया है गुना में, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड है बालाघाट में, N T P C Singrauli, Northern Coal Fields Sidhi में है, एन एफ एल कहाँ पे है? गुना में है। मैग्नीज़ का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? बालाघाट में, और बी एच ई एल भोपाल में है। तो ये है central public sector undertakings in Madhya Pradesh. तो इसमें करना कुछ नहीं है, ये सीधे सीधे फैक्ट्स हैं, या आपसे prelims में पूछे जा सकते हैं, या जो तीन नंबर वाला क्वेश्चन है Mains में उसमें भी पूछा जा सकता है। ये कौन कौन से, कोई तीन पी एस यू के नाम बता दीजिए जो मध्य प्रदेश में हो, ठीक है। अब चलते हैं फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्री। ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्री, लेकिन इसको रेलेवेंट इसके पॉइंट्स लिखे गए हैं। जब हम लोग मध्य प्रदेश की फॉरेस्ट्री पढ़ेंगे तो और डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। Forest 30.7% of geographical area of Madhya Pradesh is under forest, hence a huge potential for forest based industries to thrive. अगर आप एरिया के हिसाब से देखें तो मध्य प्रदेश में जो फॉरेस्ट का एरिया है वो इंडिया में सबसे ज़्यादा है, अगर आप एरिया वाइज देखें तो। अगर आप परसेंट वाइज देखें तो मिज़ोरम में सबसे ज़्यादा परसेंटेज ऑफ फॉरेस्ट है, राइट। तो जोग्राफिकल एरिया के हिसाब से तो मध्य प्रदेश ही नंबर वन पे है। तो जब इतने ज़्यादा फॉरेस्ट हैं तो फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज़ भी होनी स्वाभाविक है। The density of forest is not uniform in the state. Balaghat, Mandla, Dindori, Betul, Seoni, Chhindwara, Shahdol, Harda, Sheopur, Sidhi are some densely forest districts. ठीक है, मतलब ये जो ईस्टर्न और साउथ ईस्टर्न मध्य प्रदेश है वो डेंसली फॉरेस्टेड है। The forest of the state mostly lie in the southern and eastern belt, बिल्कुल। Sheopur and Panna being the notable exception. सिर्फ श्योपुर और पन्ना ही है जो ईस्टर्न और साउथ ईस्टर्न बेल्ट पे नहीं आते हैं। तो आप लोग पहले तो ये देख लीजिए कि भाई बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, बैतूल ये सब जो है हाईली फॉरेस्टेड एरिया है मध्य प्रदेश के। अब फॉरेस्ट से रिलेटेड बहुत सारी इंडस्ट्री हैं, जैसे पेपर इंडस्ट्री। तो पेपर इंडस्ट्री में कुछ मुख्यतः हम लोग देख लेते हैं। नेशनल न्यूज़ पेपर मिल ये नेपा नगर में है। नेपा नगर कहाँ है? ये है बुरहानपुर में। करेंसी प्रिंटिंग मिल कहाँ पे है? देवास में। Security paper mill Hoshangabad.
Oriental paper mill Amlai Betul और फाइन पेपर इंदौर। इसके अलावा फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्री क्या हो सकती है? बीड़ी इंडस्ट्री तेंदू लीफ से। तो ये जबलपुर, कटनी, खासकर सागर और दमोह में बीड़ी इंडस्ट्री काफ़ी ज़्यादा है। फिर आगे चलते हैं हम लोग कत्था industry, majorly run by the tribes of Khairwar tribe. इनको कथौड़ी ट्राइब भी कहते हैं और खैरवार भी कहते हैं। ये लोग कत्था मतलब एक पेड़ होता है अकेशिया कटेचू, वहाँ से इन लोग जो है कत्था बनाने का काम करते हैं, ठीक है। खैर का पेड़ होता है, वहाँ से उन लोग कत्था बनाने का काम करते हैं। पर्टिकुलर इस ट्राइब का नाम है Khairwar tribe. Main centres include Shivpuri and Banmore, Morena. Shivpuri और बाणमोर जो है कत्था के लिए फेमस। फिर पार्टिकल एंड चिप बोर्ड कहाँ बनते हैं? इटारसी में बनते हैं। टिम्बर इंडस्ट्री कहाँ है? छिंदवाड़ा में है, मंडला में है। तो ये फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्री हम लोग ने मोटा माटी देख लिया है। इसमें फॉरेस्ट में अभी बहुत सारी चीज़ें हैं मध्य प्रदेश में आपको बताने लायक, लेकिन जब वो मध्य प्रदेश की फॉरेस्ट्री पढ़ेंगे तब उसमें काफ़ी डिटेल्ड में बहुत लंबा लेक्चर बनेगा, तब जाके मध्य प्रदेश की फॉरेस्ट्री कवर हो पाएगी। अभी सिर्फ इंडस्ट्रियल एस्पेक्ट से हम लोग मध्य प्रदेश की फॉरेस्ट्री देख रहे हैं। तो चैलेंजेस क्या क्या है Industrial Growth में? सबसे पहला चैलेंज तो है infrastructural facilities. Lack of proper infrastructural facilities are huge impediments towards industrialization of the state. Road networks बहुत अच्छे नहीं है, लॉजिस्टिक्स बहुत अच्छा नहीं है, पावर सप्लाई बहुत अच्छी नहीं है, वाटर सप्लाई सही नहीं है। तो बिना इन सारे इंफ्रास्ट्रक्चर्स के कोई इंडस्ट्री रन नहीं कर सकती और मध्य प्रदेश अभी इन चीज़ों में लैक कर रहा है। दूसरा है agricultural surpluses are not properly absorbed in the industrial sector. किसी भी इंडस्ट्री को ग्रो करने के लिए एग्रीकल्चर सरप्लस होना बहुत ज़रूरी है। Agriculture is very much dependent, industries are very much dependent on agriculture and I am telling you how. अगर फॉर एग्जांपल दस लोग हैं और दस के दस लोग एग्रीकल्चरल सेक्टर में ही एब्जॉर्ब्ड हैं, तो इंडस्ट्रीज़ में काम कौन करेगा या इंडस्ट्रीज़ कौन ओपन करेगा? अगर ऐसा हो कि भाई तीन लोग एग्रीकल्चर करते हैं, उससे दस लोगों का पेट भर जाता है, तो बाकी के जो सात लोग हैं वो इंडस्ट्रियल सेक्टर की तरफ मूव कर सकते हैं। तो हालाँकि एग्रीकल्चर काफ़ी होता है मध्य प्रदेश में और मध्य प्रदेश जो है पूरी तरीके से एग्रीकल्चरल डोमिनेटेड ही है, लेकिन अभी वो एग्रीकल्चर सरप्लसेस इतना ज़्यादा एब्जॉर्ब हुआ नहीं है कि बाकी लोग जो है बची हुई जनसंख्या जो है वो इंडस्ट्रीज़ की तरफ मूव कर सके। You understand? भाई अगर गांव जो है बहुत ज़्यादा फल फूल रहा है या गांव जो है अगर एक बड़ी आबादी को सस्टेन कर पा रहा है, तभी उनमें से कुछ लोग जो है शहरों की तरफ मूव कर जाते हैं, ठीक है।
तो agricultural surpluses are not properly absorbed in industrial sector. Forced investments also lack proper forward and backward linkages. ऐसा लग रहा है कि इंडस्ट्रीज़ को जो है ड्रॉप करवाया जा रहा है ऊपर से, कि इंडस्ट्रीज़ तो यहाँ पे खुल गई, किसी तरीके से इन्वेस्टमेंट ले आए, ना बैकवर्ड लिंकेज है ना फॉरवर्ड लिंकेज है, ना हमें पता चल पा रहा है कि रॉ मटेरियल कहाँ से आ रहे हैं, और रॉ मटेरियल आ भी रहे हैं तो लॉजिस्टिक्स नहीं है, वेयर हाउसेज नहीं है, स्टोरेज नहीं है, और फॉरवर्ड लिंकेज भी नहीं है कुछ, ना तो उतना अच्छा मार्केट है, ना तो उतनी अच्छी मार्केटिंग है, ना तो उतना अच्छा एक्सपोर्ट प्रमोशन है कुछ, राइट। गिनती के गिने चुने ए सी जी हैं मध्य प्रदेश में, उनमें से आधे तो ऑपरेशनल नहीं है, ठीक है। इसके अलावा land acquisition has always been a bone of contention. Generally land is acquired at a lower price but sold to industries at higher prices. This evokes a feeling of resentment among land owners and many proposals end up in litigation. Land acquisition, इस, इसके पहले भी हमने स्लाइड में देखा था कि भाई लैंड एक्वायर करना एक बहुत मुश्किल काम है। तो अगर किसी तरीके से लैंड एक्वायर हो भी गया तो होता क्या है जनरली, किसानों से या ट्राइबल्स से सरकार जो है लैंड एक्वायर कर लेती है बहुत कम दामों में, इंडस्ट्रीज़ को बेचती है बहुत महँगे दामों में, और कई बार जो है ये लिटिगेशन का कारण भी बन जाता है। हाई कोर्ट में केस जाता है, ट्रिब्यूनल्स में केस जाते हैं, लोग परेशान होते हैं, धरने पे बैठ जाते हैं कि भाई हमारी ज़मीन ले लिए, सरकार ने हमारी ज़मीन ले लिया, हमें ढंग की कीमत भी नहीं दी, ठीक है। तो प्रपोजल्स फिर अटक जाते हैं इस तरह के केसेस में। Absence of global skill centre hence a dearth of human resource. अगर इंडस्ट्रीज़ लग भी जाएँ तो लोकली अवेलेबल ह्यूमन रिसोर्सेज इतने हैं नहीं मध्य प्रदेश में। एक तो स्किल सेंटर्स मध्य प्रदेश में ना के बराबर हैं, ठीक है। अब अगला पॉइंट देखते हैं, as Madhya Pradesh is land locked state so less scope for export based industries. अब मध्य प्रदेश की जोग्राफिकल लोकेशन ही ऐसी है कि आसपास कोई भी ओशियन नहीं है और मैक्सिमम जो है एक्सपोर्ट सी रूट के, के माध्यम से होता है। अब ऐसा नहीं कि फॉर एग्जांपल हरियाणा है, पंजाब है, यहाँ पे भी बहुत एक्सपोर्ट होता है और ये भी लैंड लॉक्ड ही है, लेकिन फिर उस हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर भी होने चाहिए, उतने स्टोरेज फैसिलिटी होनी चाहिए, उतने ड्राई पोर्ट्स होना चाहिए, खासकर इनलैंड कंटेनर डिपो। तो ये इनलैंड कंटेनर डिपो क्या है, ये बेसिकली ड्राई पोर्ट होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई सामान गुजरात से आ रहा है, पेरिशेबल आइटम है, और उसको महाराष्ट्र तक पहुंचना है ताकि वहाँ से जो है सी रूट के माध्यम से एक्सपोर्ट किया जा सके। अब मध्य प्रदेश में बीच में बहुत सारे आ, कुछ स्टोरेज फैसिलिटी या वेयर हाउसिंग फैसिलिटी होनी चाहिए जाके, ताकि उस सामान को वहाँ पे रखा जा सके। एक बंदरगाह की तरह जो काम करे, कुछ ऐसा पोर्ट चाहिए हमें जिनको कहते हैं इनलैंड कंटेनर डिपो। ये एक तरह का बंदरगाह ही है, ड्राई पोर्ट है ये। बट मध्य प्रदेश में कोई भी ड्राई पोर्ट मंडी द्वीप के अलावा ना तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जो है अट्रैक्ट करता है, ना तो बहुत ज़्यादा फंक्शनल है।
फिर power deficit situation of MP hindered the growth of industry. किसी भी इंडस्ट्री को चलने के लिए ट्वेंटी फोर सेवन पावर की ज़रूरत होती है, वो मध्य प्रदेश के पास है नहीं। Presence of large forest tracts in the state along with large number of scheduled tribes residing in them, making land acquisition further difficult for any infrastructure projects. Madhya Pradesh का एक अच्छा खासा एरिया जो है फॉरेस्ट से घिरा हुआ है। अब जब फॉरेस्ट है तो उसमें फॉरेस्ट ड्वेलर्स यानी जो वनवासी हैं वो भी रहेंगे। अब उनकी ज़मीन छीन पाना एक अपने आप में एक इम्पॉसिबल टास्क है और ये गैर कानूनी भी है, फॉरेस्ट राइट एक्ट भी आपके ऊपर लगेगा। तो आप तो वैसे भी फॉरेस्ट ड्वेलर्स की ज़मीन नहीं छीन सकते, और फॉरेस्ट क्लियर करना वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ लगाना, उसमें इन्वायरमेंटल क्लियरेंस मिलेगी नहीं। तो थर्टी परसेंट जो है जोग्राफिकल एरिया मध्य प्रदेश का तो वैसे भी फॉरेस्ट से ढका हुआ है, तो अब हमारे पास बचा ही कुल सत्तर परसेंट, you understand. तो फॉरेस्ट भी अपने आप में एक इम्पेडिमेंट ही है अगर उसको देखा जाए इंडस्ट्रियल एक्टिविटी के के नज़रिए से, कि थर्टी परसेंट जो है वो लैंड कवर है फॉरेस्ट से। अब वहाँ तो इंडस्ट्री नहीं लगाई जा सकती ना, प्लस फॉरेस्ट ड्वेलर्स की प्रॉब्लम है, राइट। तो environmental clearance, forest right act, बहुत सारी लिटिगेशन हो जाती हैं और इंडस्ट्रीज़ नहीं लग पाती हैं। तो ये सारे वजह वजह है कि लो इंडस्ट्रियलाइजेशन मध्य प्रदेश में क्यों है। तो आज के लिए बस इतना ही। ये आपने एक बड़ा टॉपिक है मध्य प्रदेश की इंडस्ट्रीज़ का ग्रोथ ट्रेंड, चैलेंजेस, ये आपने देखा, इसमें बहुत सारे फैक्चुअल्स चीज़ें भी, बहुत सारे फैक्ट्स भी थे जिनसे सीधे सीधे क्वेश्चन बन सकते हैं। कई बार सीधे सीधे क्वेश्चन आए भी हैं मध्य प्रदेश में। तो पार्ट में स्टडीज़ मत कीजिए, कंसोलिडेट करके स्टडी कीजिए। जैसे लेक्चर के शुरुआत में भी मैंने बोला कि prelims और Mains को एक साथ मिला के पढ़ें, उसमें देखें कि ये कौन से टॉपिक्स जो है prelims के लिए काम के हैं और कौन से जो है अंडरस्टैंडिंग वाले हैं जो Mains के लिए काम के हैं। तो अगर ये आपको टॉपिक अच्छा लगा हो, आपको कुछ नया जानने को मिला हो, तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लोगों को शेयर करें। ये पूरा कोर्स है जिससे जिससे आपका कोई इससे आपसे पैसा नहीं वसूल रहा है आपसे, ये आपको मुफ्त में अवेलेबल कराया जाएगा। हम लोग कोई कोर्स फ़ी चार्ज नहीं कर रहे, सारे टॉपिक्स आपको क्लियर कराए जाएंगे, एक एक टॉपिक पर लेक्चर बनेगा मध्य प्रदेश के। और अगर कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं भी आ रहा है तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। मैं मिलूँगा आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।